सो UK की जो करंट Labour Party है उन्होंने अपने कैंपेन जब कर रहे थे और जब पावर में आने की कोशिश कर रहे थे, यहाँ पे वोटिंग चल रही थी, उनके कैंपेन का सबसे बड़ा मुद्दा था immigration. और immigration को ये पार्टी नहीं बल्कि इससे पहले भी जो कंजर्वेटिव पार्टी थी वो भी UK में काफी ज्यादा एक मुद्दा बनाए हुए थे, क्योंकि पिछले कुछ सालों में यहाँ पे immigration काफी ज्यादा बढ़ चुका है। यहाँ के लोगों को फील होने लगा है कि अब immigration की वजह से यहाँ पे लोगों की जॉब्स आ रही हैं और वो लोगों को लगता है कि जो immigrants आ रहे हैं वो यहाँ पे जॉब्स ले रहे हैं और, और बहुत सी ऐसी बातें। तो अब यहाँ की गवर्नमेंट क्या एक्शन ले रही है immigrants को लेके और उन्होंने क्या अच्छी अनाउंसमेंट करी है, क्या बुरी अनाउंसमेंट करी है, वो मैं आपके साथ में शेयर करूंगी ताकि आपको भी क्लैरिटी मिले कि अगस्त 2024 से अब यहाँ पे immigrants पे क्या-क्या चेंजेस आएंगे और क्या-क्या चीजों में चेंज हो सकता है। तो अगर आप एक इमिग्रेंट हो, आप UK आने वाले हो या ये आप UK में ऑलरेडी हो, तो ये वीडियो आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकती है और ऐसे अपडेट्स आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। तो हम इस चैनल पे ऐसे अपडेट्स शेयर करते हैं, तो अगर अभी तक आपने चैनल को Subscribe नहीं किया है तो प्लीज do Subscribe. And चलो मैं फिर बताती हूँ आपको कि यहाँ पे क्या अभी करंट सिचुएशन है। तो अगर हम बात करें Labour Party की, तो जैसे कि मैंने बोला UK का एक बहुत बड़ा मुद्दा है कि immigration को उनको कम करना है। कोई भी गवर्नमेंट यहाँ पे, चाहे पुरानी गवर्नमेंट ले लो चाहे अभी की गवर्नमेंट ले लो, उनके लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप हो चुका है, क्योंकि किसी भी गवर्नमेंट के लिए इतने हाई नंबर जब उन्होंने देखे कि पिछले 3-4 साल में उनके नंबर्स काफी ज्यादा बढ़ चुके थे immigrants को लेके, तो वो लोग वहां पे कम करना चाहते थे। बट अब यहाँ पे immigration को एक बहुत ही बड़े हम, अ, पूल में डाल देते हैं, क्योंकि हम यहाँ पे ये नहीं देख रहे कि वो जो immigration का पूल है वो स्किल्ड लोगों का भी आ रहा है, वो इंटरनेशनल स्टूडेंट्स का भी आ रहा है, प्लस यहाँ पे जो लोग इंग्लिश चैनल के थ्रू आ जाते थे उनको भी इंक्लूड कर दिया जाता है। तो अब ये सारे लोग उस immigration पॉलिसीज या immigration नंबर्स के अंदर आ जाते हैं। अब आपको या UK की जो करंट गवर्नमेंट है वो क्या एक्शन ले रही है, तो गवर्नमेंट ने ये तो कंटिन्यू किया है जो कंजर्वेटिव पार्टी ने पहले क-, बोला था कि अब स्टूडेंट्स के साथ में डिपेंडेंट नहीं आ सकते, तो उन्होंने वो चीज कंटिन्यू करी है। उन्होंने बोला है कि हम भी अभी स्टूडेंट्स के साथ में डिपेंडेंट्स को नहीं अलाउ करेंगे। इवन दो ऐसी रिपोर्ट्स आई हैं कि अभी जो जनवरी इनटेक यहाँ पे हुआ है वहां पे बहुत कम स्टूडेंट्स UK में आए हैं। Plus for September intake also अगर आप देखोगे सारे कॉलेजेस स्टिल ओपन है, वो ट्राई कर रहे हैं कि लोग यहाँ पे आ जाएं, क्योंकि यहाँ की जो इकोनॉमी है उसका एक बहुत बड़ा पार्ट है इंटरनेशनल स्टूडेंट्स के पैसे। तो अब इंटरनेशनल स्टूडेंट्स अगर नहीं आएंगे या कम आएंगे तो यहाँ पे वो काफी ज्यादा हैम्पर कर रही है। तो ये चीज समझना गवर्नमेंट स्टार्ट कर चुकी है, बट अगेन क्योंकि इंटरनेशनल स्टूडेंट्स के साथ इतने सारे, अ, डिपेंडेंट्स आ रहे थे तो उनको उस नंबर को कट रखना था और उन्होंने ये डिसाइड किया कि वो अब, अभी उस चीज को कट रखेंगे। अब जो सेकंड इंपॉर्टेंट यहाँ पे सबसे ज्यादा इम्पैक्ट हुआ था वो था केयर वर्कर वीजास को। जब इन्होंने इंट्रोड्यूस कर दिया था कि carer and senior carer staff अब skilled worker visa के थ्रू आ सकता है, तो हम सबको पता है कि कितने इमेंस नंबर में यहाँ पे लोग आ गए थे। यहाँ पे लोग जो सही तरीके से भी आए थे और कुछ लोग ऐसे ट्रैप में भी फंस गए थे जहाँ पे लोगों ने यहाँ पे उनका बेवकूफ भी बना दिया था, उन्होंने कुछ कुछ पैसे भी दे दिए थे और वो लोग यहाँ पे स्ट्रगल कर रहे हैं। But again that is a topic to discuss on the care worker and senior care worker, वो हम दूसरी वीडियो में डिस्कस करेंगे। बट उनके साथ में पहले था कि वो अपने डिपेंडेंस ला सकते हैं, अपनी फैमिली को लेके आ सकते हैं। अब हो चुका है कि वो अपने डिपेंडेंस और फैमिली को नहीं लेके आ सकते। तो कोई भी अगर दूसरी कंट्री में जा रहा है वो सिर्फ ये सोच के जाए कि अगर मैं केयरर या सीनियर केयर स्टाफ के रोल पे जा रहा हूँ तो मैं अकेले ही जाऊंगा, मैं अकेले ही जाऊंगी और मैं अपनी फैमिली को लेके नहीं जा सकती। तो ये भी गवर्नमेंट ने टाइट कर दिया ताकि वहां पे भी नंबर्स काफी रिस्ट्रिक्ट हो जाए। प्लस यहाँ पे जो कंपनीज खुल गई थी carer and senior care workers की, उनको भी उन्होंने काफी ज्यादा चेक करने स्टार्ट कर दिए। इवन टिल होम ऑफिस जब उनका वीजा अप्लाई होता है वहां पे काफी रिस्ट्रिक्ट एक्शन कर दिए कि अगर वो वीजा सही कंपनी के थ्रू नहीं है तो वीजा को रिजेक्ट कर देते हैं। इवन दो वो कंपनी एग्जिस्ट करती है, आपका ऑफर लेटर वैलिड है, आपका सीओएस वैलिड है, वो एट द लास्ट मोमेंट जब आप वीजा अप्लाई करते हो वहां पे भी चेक कर रहे हैं। तो गवर्नमेंट ने बोला है कि हम इस चीज को अभी भी कंटिन्यू करेंगे, Labour Party ये चीज अभी भी कंटिन्यू करना चाहती है क्योंकि उनको लगता है ये एक बहुत बड़ा नंबर है। अब जो तीसरी और अच्छी न्यूज है वो है फैमिली वीजा को लेके। तो जो फैमिली वीजाज में पुरानी कंजर्वेटिव पार्टी ने बोल दिया था कि ये जो सैलरी थ्रेशोल्ड है कि अगर आपको अपनी फैमिली को यहाँ पे बुलाना है तो आपकी मिनिमम सैलरी थ्रेशोल्ड को बढ़ा के कर दिया जाएगा अराउंड 38,700, बट उसको उन्होंने धीरे धीरे करना था, लाइक 29,000 पे उन्होंने अभी किया हुआ है, उसके बाद उनका प्लान था 33,000 करने का और फिर 38,700 पे जाना था। बट अभी की गवर्नमेंट ने यहाँ पे एक पॉजिटिव चीज ये करी है कि उन्होंने बोल दिया है कि जब तक मैक जो कि यहाँ की एडवाइजरी कमेटी है वो रिव्यू नहीं कर लेती है तब तक हम 29,000 जो कि करंट वैल्यू है उसी को रखेंगे। तो अगर आप फैमिली को बुलाना चाहते हो और आप यूके में हो तो आपके पास में 29,000 की आपकी मिनिमम सैलरी होनी चाहिए, तभी आप अपने फैमिली को यहाँ पे ऑन अ फैमिली वीजा बुला सकते हो। तो ये एक चीज है जो कि इम्पोर्टेंट है और बहुत ही पॉजिटिव है जो यहाँ की गवर्नमेंट ने करी है। और हम सबको ये समझने की बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि जो ये Labour Party है, दे आर immigrants फैमिली। अगर हम उनकी हिस्ट्री में देखें, वो लोग immigration फ्रेंडली हैं और वो ट्राई करते हैं कि इमिग्रेंट्स को हार्म ना हो। वो, वो उनकी जितनी भी आज तक पॉलिसीज रही हैं या थॉट्स रहे हैं वो इमिग्रेंट्स के फेवर में रहे हैं। लेकिन अब क्योंकि एक ऐसा पॉइंट है जहाँ पे immigration काफी ज्यादा बढ़ चुका है तो उन्हें भी ऐसे स्ट्रिक्ट एक्शन लेने पड़ रहे हैं और उन्होंने भी कुछ कुछ स्ट्रिक्ट रूल्स ला रहे हैं, but on top of that वो लोग ट्राई कर रहे हैं कि वो क्या बेस्ट स्क्वीज इन कर सके। सो, जैसे ही और कुछ अपडेट आता है और यहाँ की गवर्नमेंट और क्या एक्शन लेती है हम आपके साथ में जरूर शेयर करेंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो please do subscribe and will come up with next video soon. Till then take care, bye.